सबसे बड़ा मुद्दा वर्क लाइफ बैलेंस का है, मतलब नौकरी के बाद घर परिवार को भी देखना होता है। आप तो मूर्ति साहब तलाक ही करवाओगे आप। हेलो दोस्तों, मैं विजय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल एसटी इन्फो पर। Narayana murthy जी के एक बयान और पूरा सोशल मीडिया पर खलबली मच गई है। बयान की चर्चा देश के गली मोहल्लों से लेकर इंटरनेट की गलियों तक में बड़े जोर शोर से हो रही है। Narayana murthy जी के इस बयान पर दिग्गज कारोबारी और अन्य पेशे के लोग दो धड़ों में बंट गए हैं। Narayana murthy जी ने ऐसा क्या कहा कि बवाल मचा हुआ है, आइए जानते हैं इस वीडियो में कि उन्होंने ऐसा क्या कहा। उन्होंने कहा कि भारत की वर्क प्रोडक्टिविटी दुनिया में सबसे कम है, इसे बढ़ाने की जरूरत है। चीन जैसे देशों के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए देश के युवाओं को सप्ताह में 70 घंटे काम करना चाहिए, जैसा कि द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जापान और जर्मनी ने किया था। अब इस बयान का कुछ लोग समर्थन कर रहे हैं तो कुछ लोग इसकी आलोचना कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे, आप चैनल के साथ बने रहिएगा। जिंदल ग्रुप के चेयरमैन sajjan jindal, उन्होंने कहा कि 70 घंटे काम करना थकावट भरे काम से संबंधित नहीं है, बल्कि इसका सीधा संबंध समर्पण को लेकर के है। हमें भारत को दो हज़ार सैंतालीस में एक ऐसी अर्थ आर्थिक महाशक्ति बनाना है जिस पर हम सब गर्व कर सकें। वहीं ola cabs के सीईओ bhavish aggarwal ने भी Narayana murthy की सलाह से इत्तेफाक रखते हुए कहा कि मूर्ति के विचारों से पूरी तरह से सहमत हूं। उन्होंने ये कहा कि वह खुद ही पूरी तरह से सहमत है। उन्होंने कहा कि ये समय कम काम करने और मनोरंजन करने का नहीं है, बल्कि ये ऐसा लम्हा है जब हम कुछ ऐसा करें जो विभिन्न देशों ने काफी सारी पीढ़ियों तक नहीं किया और हम इसको एक ही पीढ़ी में हासिल कर ले। जबकि लेखक chetan bhagat ने Narayana murthy जी के विचार से असहमति जता जाहिर करते हुए कहा कि सप्ताह में 35 घंटे काम करें, 70 घंटे काम करना जरूरी नहीं। साथ ही कहा, हम जो 35 घंटे अपने काम को दे रहे हैं वे हमारे लिए बहुत मायने रखते हो। साथ ही कहा कि आप भी बहुत कुछ हासिल कर सकते हैं। बहुत से लोग काम करने में लंबा समय बिताते हैं, लेकिन हकीकत में प्रोडक्टिव काम नहीं कर रहे। कॉमेडियन वीर दास ने एक्स पर लिखा कि जिंदगी कितनी मुश्किल है। आप एक लड़की से मिलते हैं, आपको प्यार होता है, शादी होती है और लड़की के पिता चाहते हैं कि आप सप्ताह में 70 घंटे काम करें। उन्होंने चुटकी लेते हुए कहा कि अगर आप सप्ताह के 5 दिनों में से 70 घंटे काम करते हैं तो सुबह 9 बजे से रात के 11 बजे तक जाएंगे, 12:30 बजे तक आपका घर पर आना होगा और सुबह 7:30 बजे फिर बस्ता लेंगे और ऑफिस निकल जाएंगे। तो परिवार के लिए टाइम कहां से लाओगे? एक डेटा के मुताबिक भारतीय कर्मचारी दुनिया में सबसे अधिक घंटे काम करते हैं।
एक कर्मचारी की एवरेज सैंतालीस पॉइंट सात घंटे प्रति सप्ताह है। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के 2023 के आंकड़े बताते हैं कि यदि दुनिया के 10 सबसे अधिक जीडीपी वाले देशों की तुलना करें तो प्रति कर्मचारी काम के घंटों में भारत नंबर वन पर है। यदि ओवरऑल देखा जाए तो भारत का नंबर सातवां है। इसका मतलब काम के घंटों को बढ़ाने की जरूरत नहीं है, काम करने के तरीकों को चेंज करने की जरूरत है, जैसे skills, quality, personal development, research आदि। फोर्ब्स मैगजीन की एक रिपोर्ट के मुताबिक 2023 की टॉप 15 बड़ी कंपनियों की बात करें तो वहां के कर्मचारियों को हफ्ते में कितने घंटे काम करना होता है, यानी उनकी डेली शीट कितने घंटे की होती है, यह भी जान लेते हैं। आप यहां पर देख सकते हैं, जैसे कि माइक्रोसॉफ्ट या एप्पल या जैसे एडोब, इन सभी में 8 से 9 घंटे तक के लिए काम होता है। वहीं सुनील शेट्टी ने भी बहुत लंबा चौड़ा पोस्ट किया लिंक्डइन पर। उन्होंने बोला कि यह विवाद का विषय बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मैं जिस तरह से चीजों को देखता हूं उसके अनुसार लोगों को Narayana murthy की सलाह का इस तरह विरोध नहीं करना चाहिए। उनकी बात ध्यान, उन्होंने उसको, उनकी बात को ध्यान से समझना चाहिए और इसके बाद खुद का आकलन करना चाहिए। फिर सोचने समझने के बाद जो सही लगे वैसा कर सकते हैं। सुनील शेट्टी ने कहा कि मेरे लिए 70 या 100 घंटे तक काम करना यह मुद्दा नहीं, बल्कि ये खुद को कंफर्ट जोन से बाहर निकालने की बात है। उन्होंने विराट कोहली, अमिताभ बच्चन, रतन टाटा और अब्दुल कलाम जैसी शख्सियतों का उदाहरण दिया और इन और कहा कि इन सभी लोगों ने अपनी फील्ड में, अपने काम में मिसाल कायम करी है। क्या आपको लगता है इन लोगों ने अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकले बिना ये कमाल कर दिखाया हो? अब सभी की बातें सुन ली, समझ भी ली, बहस काफी गर्मा-गर्म चल रही है। मुझे लगता है इस बात के दो व्यू निकलते हैं। पहला व्यू, अगर Narayana murthy जी ने ये बात उन लोगों के लिए कही है जो अपने काम से प्यार करते हैं, जो अपने पैशन को अपना प्रोफेशन बनाते हैं, वो 70 क्या यार 100 घंटे भी काम करेंगे और उनको इस तरह की सलाह की बिल्कुल जरूरत नहीं है। दूसरा व्यू, जो लोग एम्प्लॉय और एम्प्लॉयर टाइप वर्क कल्चर में हैं और आप उनको सलाह दे रहे हो 70 घंटे काम करने की, तो आप अपनी ही कंपनी में देख लीजिए आपकी और आपके एम्प्लॉय की कितनी सैलरी मिलती है, मतलब आप दोनों की सैलरी कंपेयर कर लीजिए। तो मूर्ति साहब, आप एक सम्मानित व्यक्ति हो, आपका एक बयान चर्चा का विषय बन गया है। इसी चर्चा में हमारे भी कुछ सवाल हैं आपसे। फीमेल एम्प्लॉय के बारे में भी बता दीजिए, जिनके घर में बेचारे छोटे-छोटे बच्चे हैं, वो कैसे मैनेज करेंगे।
हमारे देश में रात को आठ बजे के बाद महिलाएं सुरक्षित नहीं है और आप उनको 12 घंटे डेली काम करने की सलाह कैसे दे सकते हैं? कॉन्ट्रैक्ट लेबर जिनको 12 घंटे का ओवर टाइम का वेतन तक नहीं मिलता और आप चाहते हो वो युवा 70 घंटे काम करे। Narayana murthy जी, आप भारत सरकार के लेबर मिनिस्ट्री के किसी भी कमेटी के सदस्य नहीं हो, तो फिर ये फोकट की सलाह क्यों? क्या भारत के सभी युवाओं को समान सैलरी मिलती है जो वो 70 घंटे काम करें? क्या 70 घंटे काम करने के बाद पैसे भी बढ़ेंगे या सिर्फ काम ही करते रहेंगे? 70 घंटे काम करने के बाद सैलरी बढ़ाने की बात भी कर लेते मूर्ति साहब। अगर इतना सब होता है तो 70 घंटे काम करने पर क्या-क्या हेल्थ बेनिफिट हेल्थ प्रॉब्लम्स होंगी वो भी बता देते। सबसे बड़ा मुद्दा वर्क लाइफ बैलेंस का है, मतलब नौकरी के बाद घर परिवार को भी देखना होता है। आप तो मूर्ति साहब तलाक ही करवाओगे आप। ये सभी सवाल देश के हर युवा को मूर्ति साहब से पूछने चाहिए। अगर इन सवालों के जवाब वो दे सकते हैं तो बात करें, वरना फोकट की सलाह अपने पास रखें। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, tata, take care, जय हिंद।